गुड मॉर्निंग साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। डेली current affairs आपको कैसा लग रहा है इस सीरीज़ के साथ? अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले लाइक एंड शेयर और अपने कम से कम पाँच फ्रेंडों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक? निम्नलिखित में से किसे जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया? तो ये है मनोज सिन्हा, ऑप्शन ए। हाल ही में मनोज सिन्हा को जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है। यह फैसला जम्मू कश्मीर के पूर्व उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू के इस्तीफा के बाद लिया गया। गिरीश चंद्र मुर्मू ने 31 अक्टूबर उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस को जम्मू और कश्मीर के पहले एलजी के रूप में शपथ ली। ठीक है, ये केंद्र शासित राज्य बनने के बाद पहला राज्यपाल थे। ठीक, इकतीस अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो केंद्र शासित राज्य बनाए गए थे। जनरल कैटेगरी के आर्थिक पिछड़ों ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का मामला सुप्रीम कोर्ट के कितने जजों के संवैधानिक बेंच को रेफर कर दिया गया है? तो ये पाँच जजों की, ऑप्शन बी। उच्च न्यायालय ने जनरल कैटेगरी के आर्थिक पिछड़ों ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत आरक्षण देने का मामला सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों के संवैधानिक बेंच को रेफर कर दिया गया है। यह आरक्षण सामान्य श्रेणी में नौकरी और प्रवेशों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस को दिया जाता है। याचिकाकर्ताओं का मानना है कि आर्थिक आधार पर आरक्षण सामान्य श्रेणी तक सीमित नहीं किया जा सकता। ईडब्ल्यूएस का यह आरक्षण 50 प्रतिशत तक ही आरक्षण दिए जाने की सीमा का उल्लंघन करता है। भारतीय विज्ञान विभाग ने किसके सहयोग से हाइड्रोमेट्रोलॉजिकल हाजर्ड रिस्क रिडक्शन पर एक वेबिनार श्रृंखला का आयोजन किया है? तो ये एनआईडीएम। ठीक है, भारतीय मौसम विभाग विज्ञान विभाग के सहयोग से राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान एनआईडीएम ने हाइड्रोमेट्रोलॉजिकल हाजर्ड रिस्क रिडक्शन पर एक वेबिनार श्रृंखला का आयोजन किया। वेबिनार श्रृंखला में चार वेबिनार शामिल हैं जो निम्न मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। नंबर एक, थंडर स्टॉर्म और लाइटनिंग लाइटिंग, क्लाउड बर्स्ट और फ्लड्स, साइक्लोन और स्टॉर्म, जलवायु परिवर्तन और चरम मौसम की घटनाएँ। वेबिनार का मुख्य उद्देश्य उपरोक्त आपदाओं के प्रतिकूल प्रभावों को कम करने के लिए विभिन्न उपायों पर ध्यान केंद्रित करना है।
आईआईएससी बेंगलुरु द्वारा विकसित भारत का पहला मोबाइल आरटीपीसीआर लैब किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो ये कर्नाटक में, ठीक है, ऑप्शन डी है। आईआईएससी बेंगलुरु का बेंगलुरु द्वारा विकसित भारत का पहला मोबाइल आरटीपीसीआर लैब कर्नाटक राज्य में लॉन्च किया है, ठीक। लैब का नाम mobile infection testing and reporting MITR lab रखा गया है। Mobile infection testing and repair reporting, ठीक है, एमआईटीआर लैब, तो ये कर्नाटक में है, ठीक। कोविड नाइन्टीन के परीक्षण के अलावा लैब का उपयोग H C V, H one N one, T B, H I V आदि का परीक्षण करने के लिए भी किया जा रहा है। बता दें कि R T P C R reverse transcription polymerase chain reaction है, जो एक विशिष्ट आरएनए की मात्रा को मापता है। हाल ही में राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम एनसीडीसी का यूट्यूब चैनल लॉन्च किया गया है। इस चैनल का नाम क्या है? तो इस चैनल का नाम है सहकार कॉपट्यूब एनसीडीसी इंडिया, ठीक है, ऑप्शन ए। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के यूट्यूब चैनल सहकार कॉपट्यूब एनसीडीसी इंडिया की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य किसानों और युवाओं को सहकारी समितियों का लाभ उठाने के लिए प्रोत्साहित करना है। इस चैनल में वीडियो हिंदी और अन्य भाषाओं में लॉन्च किया जाएगा। चैनल अभी 18 राज्य को कवर कर रहा है और निकट भविष्य में इससे, इसमें अन्य राज्यों को जोड़ा जाएगा। पश्चिमी विक्षोभ के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पश्चिमी विक्षोभ भारतीय महाद्वीप उपमहाद्वीप में सदियों माफ कीजिए, सर्दियों के मौसम में पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम दिशा से प्रवेश करते हैं। ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और भारत में इनका प्रवेश पूर्वी जेट स्ट्रीम द्वारा होता है। उपरोक्त में कौन सा कथन सही है ये बताना है, ठीक है। तो ये सिर्फ इसमें एक सही है, ठीक, ऑप्शन ए। पश्चिम विक्षोभ भारतीय उपमहाद्वीप में सर्दियों के मौसम में पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम दिशा से प्रवेश करते हैं। ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और भारत में इनका प्रवेश पश्चिमी जेट स्ट्रीम द्वारा होता है। ठीक, ये विक्षोभ भारत के उत्तरी तथा उत्तर पश्चिमी भागों में शीतकालीन वर्षा के लिए जिम्मेदार होते हैं। शीतकाल में रात के तापमान में वृद्धि इन्हीं विक्षोभ के आने का पूर्व संकेत मानी जाती है। रॉकी और एंडीज पर्वत श्रेणियों का निर्माण किस काल से माना जाता है? तो ये ऑप्शन डी है, क्रिटेशियस काल। क्रिटेशियस काल के समय से रॉकी और एंडीज पर्वत श्रेणियों के निर्माण की शुरुआत मानी जाती है। इसी कल्प में ज्वालामुखी लावा के दरारी उद्भेदन से भारत में दक्कन ट्रैप और काली मृदा का निर्माण हुआ। इसी समय सागरीय क्षेत्र, क्षेत्रों में शार्क और हेरिंग जैसी मछलियों का जन्म हुआ। इस कल्प में डायनासोर लगभग लुप्त हो गए थे। अल नीनो के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अल नीनो प्रशांत महासागर में पेरू के निकट समुद्री तट के गर्म होने की घटना है। ला नीनो मानसून को प्रभावित करने वाली घटना है जो हमेशा अल नीनो के पहले होती है। उपरोक्त कथनों में से सही कथन बताना है, तो ऑप्शन सिर्फ ए सही है। ठीक है, चलिए आगे देखें। अल नीनो एक जटिल मौसमी घटना है जिसके कारण विश्व के कई भागों में सूखा, बाढ़ और मौसम की चरम अवस्थाएँ देखी जाती है। अल नीनो प्रशांत महासागर में पेरू के निकट समुद्री तट के गर्म होने की घटना है। ला नीना भी मानसून को प्रभावित करने वाली घटना है जो सामान्यतः अल नीनो के बाद आती शुरू होती है। ठीक है, अल नीनो में समुद्र की सतह का तापमान बहुत अधिक बढ़ जाता है, ला नीनो में समुद्री सतह का तापमान बहुत कम हो जाता है। भारत में अल नीनो के कारण सूखे की स्थिति उत्पन्न होती है जबकि ला नीनो के कारण अत्यधिक बारिश होती है। निम्नलिखित में से कौन सी तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं? इन्हें लॉन्गिट्यूडेड लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं। तो ये सिर्फ पी तरंगे होती हैं जो अनुदैर्ध्य होती हैं। ठीक है, पीएसएल ये भूकंप की तरंगे हैं। ठीक है, लेकिन इसमें से एक अनुदैर्ध्य होता है तो वो आपका पी तरंगे हैं। आगे देखें, भूकंप में सामान्य सबसे पहले पी तरंगों की उत्पत्ति होती है जो अपने उद्गम स्थान के चारों तरफ गमन करती है। पी तरंगे ध्वनि तरंगों के समान अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं जिन्हें प्राथमिक तरंगें भी कहते हैं। अनुदैर्ध्य तरंगों में कणों का कंपन तरंग की दिशा के समांतर होती है। एस तरंगों को द्वितीयक तरंगें कहते हैं। ये प्रकाश तरंगों के समान अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी के केंद्र से विषुवत रेखा को आधार मानकर मापी गई कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं, लैटिट्यूड। ठीक, समान अक्षांश को मिलाने वाली रेखा को अक्षांश रेखा लैटिट्यूडेड लाइन कहते हैं। उपरोक्त कथन में से कौन सा सही है? ठीक है, तो इसमें से सिर्फ एक और दो यानी ऑप्शन सी सही है। आगे देखें, पृथ्वी के केंद्र से विषुवत रेखा को आधार मानकर मापी गई कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं। ठीक, समान अक्षांशों को मिलाने वाले रेखा को अक्षांश रेखा कहते हैं, जो विषुवत रेखा के समांतर खींची गई क्षैतिज रेखाएं होती हैं। क्षैतिज यानी तिरछी समतल रेखा को बोलते हैं। विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश वृत्त की त्रिज्या में कमी आती है, और यानी विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं का आकार क्रमशः घटता है। बिल्कुल सही। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कटिबंध या जोन कहते हैं। ठीक है, इसी तरह दो देशांतर के बीच की दूरी को गोरे कहते हैं और दो अक्षांश की रेखाओं के बीच की दूरी को कटिबंध या जोन कहते हैं। भारत में रंगमंच थिएटर में क्रांति लाने का श्रेय अब्राहिम अलगाजी को जाता है। ठीक है, इनका पिचानबे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। 1940 में इनका जन्म, माफ कीजिए, 1940-50 के दशक में ये मुंबई के सबसे प्रमुख थिएटर कलाकार थे। ठीक है, हाल ही में हिरोशिमा दिवस कब मनाया गया? तो ये 6 अगस्त को मनाया गया। ठीक है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी स्कूलों की गुणवत्ता आकलन के लिए सर्वेक्षण करने की घोषणा की? तो ये पंजाब ने की है। हाल ही में सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी का कार्यकाल कितने महीने के लिए बढ़ाया गया है? तो ये अट्ठारह वर्ष महीने के लिए। हाल ही में इयोन मॉर्गन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक छक्के लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। वे किस देश के हैं? तो वो इंग्लैंड के हैं। हाल ही में विलियम किर्क इंग्लिश का निधन हुआ है, वो कौन थे? वो वैज्ञानिक थे। हाल ही में raw a history of India's covert operation नामक पुस्तक किसने लिखी? तो ये यतीश यादव ने लिखी है। ठीक है, हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल ओम प्रधान का निधन हुआ है? तो ये थे अरुणाचल प्रदेश के। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की अन्य जानकारी है मी बडी ऐप, ये अरुणाचल प्रदेश का है। इसने ये टू फाइट कोरोना यानी कोरोना के साथ युद्ध के लिए या कोरोना को हराने के लिए मी बडी ऐप लॉन्च किया है। पक्के टाइगर रिजर्व और नामदफा नेशनल पार्क ये भी अरुणाचल प्रदेश में है। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल और ये भी अरुणाचल प्रदेश में होता है। डापोरोजो ब्रिज डापोरिजो ब्रिज यानी पुल ये अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। हाल ही में बंगस आवास मेले का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये जम्मू कश्मीर में बंगस आवास मेले, ये मेला का आयोजन ये जम्मू कश्मीर में किया गया। हाल ही में अमेरिका का पहला अश्वेत एयरफोर्स प्रमुख किसे नियुक्त किया? चार्ल्स क्यू ब्राउन को। हाल ही में टिकटॉक ने अपना पहला यूरोपीय डेटा सेंटर कहाँ खोलने का की घोषणा की है? तो ये आयरलैंड में। हाल ही में शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संघर्ष समाज सुरक्षा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? ठीक है, शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संघर्ष समाज सुरक्षा योजना तो ये छत्तीसगढ़ में शुरू किया है। छत्तीसगढ़ की अन्य जान, जानकारी सी घाट ऐप, ठीक है, सी घाट ऐप ये छत्तीसगढ़ का है। पढ़ही तुहर द्वार, पढ़ही तुहार द्वार ये भी छत्तीसगढ़ का है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना ये छत्तीसगढ़ ने शुरू किया है। पुलिस ने डिप्रेशन ग्रस्त कर्मियों के लिए स्पंदन अभियान शुरू किया है। यानी जो पुलिस के डिप्रेशन ग्रस्त कर्मी हैं उनको थोड़ा सा पुशअप करने के लिए, उनको थोड़ा सा जोश भरने के लिए स्पंदन अभियान शुरू किया है छत्तीसगढ़ ने, ठीक है। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने ई ज्ञान मित्र मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो ये दादर नगर हवेली ने, ठीक है। ई ज्ञान मित्र मोबाइल ऐप दादर नगर हवेली। हाल ही में भारतीय एयरटेल ने क्लाउड समाधान के लिए किसके साथ समझौता किया? तो ये अमेजन के साथ। हाल ही में स्वच्छ भारत क्रांति नामक पुस्तक किसने लॉन्च किया? तो ये गजेंद्र सिंह शेखावत, ये हमारे जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री हैं, ठीक। हाल ही में मनोज सिन्हा को किस राज्य का उपराज्यपाल नियुक्त किया? तो ये जम्मू कश्मीर का, ठीक। मनोज सिन्हा गिरीश चंद्र मुर्मू की जगह लेंगे। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश है जो 31 अक्टूबर 2019 को इसका गठन हुआ था। जम्मू कश्मीर में पहले अनुच्छेद 317 लागू था जो खत्म हो गया, ठीक है। उसके बाद इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। जम्मू के उपराज्यपाल होंगे वर्त अब मनोज सिन्हा।
जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित भारत की सबसे लंबी सुरंग श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, जिसे चेनानी नासरी सुरंग भी कहते हैं, इसकी लंबाई 9.2 किलोमीटर है और यह नेशनल हाईवे चौवालीस पर स्थित है। जम्मू कश्मीर से इसको जम्मू को कश्मीर से जोड़ता है ये सुरंग, ठीक है। भारत की सबसे ऊँची चोटी केटू, इसे गॉडविन ऑस्टिन कहते हैं, इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर। यह जम्मू कश्मीर में स्थित है, यानी पीओके में, ठीक है, पाक अधिकृत कश्मीर में। बुलर झील भारत की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है, डल झील के किनारे श्रीनगर स्थित है। जम्मू कश्मीर की प्रमुख झीलें हैं डल झील, नागिन झील, गा गाडसर झील, अनंतनाग झील, बुलर झील, बेरीनाग झील, शेषनाग झील, कौशरनाग झील, मोरीरी झील ये लद्दाख में है, गंगाबल झील और मानसबल झील, ये सब जम्मू कश्मीर में है। गुयाना के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो ये मार्क एंथनी फिलिप्स। गुयाना ये दक्षिण अमेरिका का एक देश है। राजधानी है जॉर्ज टाउन, करेंसी है गुयाना डॉलर, राष्ट्रपति है मोहम्मद इरफान अली, प्रधानमंत्री है मार्क एंथनी फिलिप्स। हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? ये 6 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशिमा पर नागा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराया था, ठीक है। हिरोशिमा पर 6 अगस्त, नागासाकी पर 9 अगस्त को, ठीक। इस मौके पर लोग एक साथ होकर प्रार्थना करते हैं और 2020 में हिरोशिमा दिवस की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। अमेरिकी वायुसेना ने 6 अगस्त को हिरोशिमा शहर में लिटिल बॉय नाम का परमाणु बम गिराया था और नागासाकी शहर में फेटमैन नामक परमाणु बम 1945 को 9 अगस्त को गिराया था, ठीक है। अगस्त महीने के महत्वपूर्ण दिवस एक से सात अगस्त तक होता है। विश्व स्तनपान दिवस, एक अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस, तीन अगस्त विश्व संस्कृत दिवस, नौ अगस्त विश्व आदिवासी दिवस, पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस, बीस अगस्त सद्भावना दिवस राजीव गांधी के जन्म पर, और उनतीस अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस। सेबी के अध्यक्ष का कार्यकाल 18 महीने के लिए बढ़ाया गया है। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है अजय त्यागी। भारत में जितने भी शेयर मार्केटिंग हैं, जैसे एनएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसे सेबी रेगुलेट करता है। सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड, ठीक है। 12 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को इसका स्थापना हुआ था। मुख्यालय मुंबई में है। सीईओ हैं अजय त्यागी।
किस राज्य सरकार ने शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संघर्ष समाज सुरक्षा योजना शुरू किया है? तो ये छत्तीसगढ़ ने, ठीक? हम इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं, थोड़ा अभी और रिवीजन कर लेते हैं। शहीद महेंद्र कर्मा तेंदुपत्ता संग्राहक सामाजिक सुरक्षा योजना का मुख्य उद्देश्य तेंदुपत्ता मजदूरों को सामाजिक और आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना है, ठीक है? छत्तीसगढ़ की स्थापना एक नवंबर 2000 को छब्बीसवां राज्य के रूप में हुआ था भारत का। राजधानी है अटल नगर, इसे नया रायपुर कहते हैं, पहले ये रायपुर था। मुख्यमंत्री है भूपेश भूपेश बघेल, गवर्नर है अनुसुईया उइके, मुख्य न्यायाधीश है पी आर रामचंद्र मेनन। राजकीय पशु जंगली भैंसा, राजकीय पक्षी हिल मैना या पहाड़ी मैना, राजकीय वृक्ष शाल है, ठीक। सात पड़ोसी राज्य हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। लोकसभा की ग्यारह सीट, राज्यसभा के पाँच सीट और विधानसभा की नब्बे सीटें छत्तीसगढ़ के, ठीक। छत्तीसगढ़ के बारे में अन्य है अचानकमार और इंद्रावती, ये दो मुख्य बहुत बड़े यानी प्रमुख नेशनल पार्क हैं। कर्क रेखा भारत के छत्तीसगढ़ राज्य से होकर भी गुजरती है, ठीक है। भारत के कुल आठ राज्य से कर्क रेखा गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा और मिजोरम से, ठीक। किस राज्य में देश का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा? तो ये उत्तराखंड में है, ठीक है। उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को गठन हुआ था। इसकी राजधानी है देहरादून और ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर बेबी रानी मौर्य, मुख्य न्यायाधीश रमेश रंगनाथन। तीन पड़ोसी राज्य हैं हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। दो पड़ोसी देश हैं तिब्बत, चीन और नेपाल। लोकसभा में पाँच, राज्यसभा में तीन और विधानसभा में इकहत्तर सीटें, सत्रह निर्वाचित, एक मनोनीत। उत्तराखंड की प्रमुख झीलें नैनीताल, डोडीताल, भीमताल, सातताल, राकसताल, मालाताल, देवताल, खुरपाताल, झिलमिल ताल, द्रोण सागर झील, गिरिताल, श्यामला ताल, रूपकुंड, सतो सतोपंथ ताल, सत और ये नौकुचिया ताल, गौरीकुंड, नंदीकुंड, खुरपा ताल, ये सब उत्तराखंड में है, ठीक है। यहाँ पर कुछ टाइपिंग मिस्टेक है, ये सुरपा वगैरह वगैरह लिखा है, ठीक है, ये नहीं देना, मैं आपको क्लियर करके बता रहा हूँ। Jim Corbett valley national park Bharat का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना 1936 में हुई थी। यह उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है, नैनीताल और पौड़ी जिले में फैला है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान, यह सब उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध, जो भागीरथी नदी पर बना है, ये भी उत्तराखंड में है। उत्तराखंड में स्थित गंगोत्री, यहाँ से गंगा नदी निकलती है और यमुनोत्री से यमुना नदी निकलती है। गंगा नंदा देवी पर्वत उत्तराखंड में स्थित है। चिपको आंदोलन जो कि पेड़ों को काटने के या बचाने के लिए किया था, यह आंदोलन भी उत्तराखंड से ही शुरू हुआ था। किस आईआईटी के शोधकर्ताओं को गांधीवादी युवा तकनीकी नवाचार पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो यह आईआईटी खड़गपुर को, ठीक। आईआईटी खड़गपुर के शोधकर्ताओं को धूप से सूखने के लिए सूखने के लिए छोड़े गए गीले कपड़ों से बिजली पैदा करने का यंत्र विकसित करने के लिए गांधीवादी युवा तकनीक की पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। राजेश कुमार फिर से किस राज्य के मुख्य सचिव बने? तो ये मणिपुर के, ठीक है। मणिपुर की राजधानी इम्फाल, मुख्यमंत्री है एन बीरेन सिंह, गवर्नर नजमा हेपतुल्ला। तीन पड़ोसी राज्य हैं असम, नागालैंड और मिजोरम। लोकसभा में दो सीट, राज्यसभा में एक सीट, विधानसभा में साठ सीट हैं। लोकटक झील मणिपुर में स्थित है। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क यह भी मणिपुर में स्थित है। भारतीय रेलवे के किस क्षेत्र में पहली बार व्यापार माला एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किया गया है? तो ये व्यापार माला एक्सप्रेस ट्रेन उत्तर रेलवे में शुरू किया गया है, ठीक है। उत्तर रेलवे सोल मतलब रेलवे सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को स्थापना हुआ था, रे, रेल मंत्रालय रेल रेल का शुभारंभ हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली में, रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष विनोद कुमार यादव, आरपीएस यानी रेल, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सेवा के महानिदेशक हैं अरुण कुमार और स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री थे जॉन मथाई। किस बैंक ने automated voice assistant Aksa launch किया है? ऑटोमेटेड वॉइस असिस्टेंट, ये अक्सा का फुल फॉर्म है, तो ये एक्सिस बैंक ने शुरू किया है। एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है और M D and C E Amitabh Chaudhry हैं, अध्यक्ष हैं राजेश मखीजा, राकेश मखीजा। किस राज्य सरकार ने परिवार पहचान पत्र योजना शुरू की? तो ये हरियाणा ने। इस योजना के अंतर्गत हरियाणा राज्य के छप्पन लाख परिवार को अगले तीन महीने के भीतर परिवार पहचान पत्र बनाकर दिया जाएगा। राजधानी चंडीगढ़, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य आर्य, मुख्य न्यायाधीश रवि शंकर झा। चार पड़ोसी राज्य हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और हिमाचल प्रदेश। लोकसभा सीट दस, राज्यसभा सीट पाँच, विधानसभा सीट नब्बे। स्वच्छ भारत क्रांति नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? ठीक है, यह पुस्तक किसने लिखी? तो ये गजेंद्र सिंह शेखावत ने और स्मृति ईरानी ने इसका विमोचन किया, ठीक है। गजेंद्र सिंह शेखावत हमारे देश के केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं और स्मृति ईरानी कपड़ा मंत्री और महिला बाल विकास मंत्री हैं, ठीक। किस देश की राजधानी बेरूत में विशाल धमाका हुआ है? तो ये लेबनान की राजधानी है। लेबनान एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी बेरूत, करेंसी लेबनानी पाउंड, राष्ट्रपति है मिचेल आउन। किस राज्य में केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम सिरमौर की आधारशिला रखी? तो ये हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश, राजधानी शिमला, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय, मुख्य न्यायाधीश लिंगप्पा नारायण, लोकसभा सीट चार, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट अड़सठ, राजकीय पशु हिम तेंदुआ, राजकीय पक्षी जजुराना, राजकीय वृक्ष देवदार। पड़ोसी राज्य हिमाचल हिमाचल के पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, यानी चार पड़ोसी राज्य हैं। हिमाचल प्रदेश की प्रमुख झीलें सूरजताल झील, नाको झील, रेणुका झील, चंद्रताल झील, खजियार झील, मचियाल झील, भृगु झील सभी हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश की प्रमुख दर्रे हैं रोहतांग दर्रा, शिपकिला दर्रा, बाड़ालाचा दर्रा। किस राज्य में जेन थेंजोल गोल्फ रिजॉर्ट का वर्चुअल उद्घाटन हुआ? तो ये मिजोरम में हुआ था, थेंजोल गोल्फ रिजॉर्ट मिजोरम, ठीक है। आगे देखें मिजोरम। केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने थेंजोल गोल्फ रिजॉर्ट का उद्घाटन किया। मिजोरम राजधानी आइजोल, मुख्यमंत्री जोरामथंगा मिजो नेशनल फ्रंट से हैं ये, और गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई, मुख्य न्यायाधीश हैं अजय लांबा। तीन पड़ोसी राज्य हैं मणिपुर, असम, त्रिपुरा। लोकसभा में एक, राज्यसभा में एक, विधानसभा में चालीस सीटें हैं, ठीक। मिजोरम दो पड़ोसी देश हैं, म्यांमार और बांग्लादेश, ठीक है। कर्क रेखा भारत के मिजोरम से भी होकर गुजरती है। इसी के साथ भारत के आठ राज्य हैं से होकर गुजरती है कर्क रेखा, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक। तो साथियों आज का वीडियो थोड़ा लेंथी हो गया, कल मैं इसको थोड़ा शॉर्ट करके बनाऊंगा, ठीक है। और इसी के साथ इसको यहाँ पर समाप्त करते हैं। कल नई सीरीज के साथ कुछ नया लेके आएंगे। तब तक के लिए गुड डे, आपका सुबह और दिन अच्छा हो। Good luck.